Hello guys, welcome to our channel. तो गाइज आज की इस वीडियो में हम लोग कुछ Plugins के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि हम अगर हम एक साइट बनाते हैं ना, वेबसाइट बनाते हैं ना, तो वेबसाइट के अंदर हम लोगों को कुछ Plugins बहुत ज़्यादा नीड होती है। ओके, चाहे हमारी वेबसाइट को कस्टमाइज़ करना हो या एड प्लेसमेंट करना हो या कुछ बैकअप लेना हो या कुछ हमारे जो एडसेंस के साथ कनेक्ट करना हो, ट्रैफिक ट्रैकिंग करना हो, ट्रैफिक प्रोटेक्ट करना हो, ऐसे बहुत सारे मतलब Plugins जो कि बहुत ज़्यादा नीडेड होती है। वो plugin फ्री में भी मिलती है और अगर आप पेड वर्जन लेना चाहो भी ले ले सकते हो, बट मैं आज जो आपको बताऊंगा वो सारी की सारी फ्री होगी और बहुत बेस्ट क्वालिटी की plugin होगी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो गाइस पहले यहाँ पे आप देख सकते हो पहला plugin जो है आ, मतलब गूगल की साइट किट जो plugin है ना, बहुत इंपॉर्टेंट plugin है। उसके अंदर वो जो फीचर्स है ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर्स इसके अंदर आपको मिल जाती है। जैसे कि आपकी मतलब अगर आप कनेक्ट करना हो सर्च कंसोल के साथ और एडसेंस के साथ और एनालिटिक्स के साथ अगर कनेक्ट करना हो तो ये plugin आपके लिए बेस्ट है। आपको बहुत ज़्यादा ये मतलब बहुत सारी चीज़ें आपको देने वाला है ये plugin, जैसे कि आप कैसे मतलब आपकी ट्रैफिक को ट्रैक करना हो और एडसेंस के साथ कनेक्ट करना हो, इजीली आप ये कनेक्ट करके दे देगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। ओके, ये था मतलब साइट किट की जो गूगल की जो साइट किट की मतलब plugin है, ये एकदम फ्री है, आप इसे यूज़ करो। अगर आपको इसका जो मतलब कस्टमाइजेशन इसे कैसे यूज़ करते हैं आपको पता नहीं है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करो, मैं इसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। ओके, उसके साथ ही आपको और एक plugin जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ये plugin स्पाम प्रोटेक्शन के लिए ये बेसिकली यूज़ कर कराया जाता है। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट plugin है, अगर आप इसे यूज़ करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी मिलेगी। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो इसकी जो फीचर्स वगैरह यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी, बहुत बढ़िया रेटिंग है और यहाँ पे डाम मतलब एक्टिवेशन यहाँ पे फाइव मिलियन की भी है। ओके, ये आपको अपडेट भी मतलब हर हफ्ते या हर महीने यहाँ पे आपको अपडेट भी यहाँ पे मिल देखने को मिल जाएगी। ओके, लास्ट अपडेट यहाँ पे आप देख सकते हो दो दिन पहले इसका जो लेटेस्ट वर्जन आपको दिया गया है। ओके, और ये बेसिकली उसका जो यूज़ होती है स्पाम प्रोटेक्शन, अगर कुछ स्पाम होती है तो उसे ये वार्निंग देती है और रुकती है भी। ओके, और उसके बाद हम चले तो और एक plugin के ऊपर, यहाँ पे ये plugin मतलब बेस्ट इम्पोर्टेंट plugin आप उसे कह सकते हो, जो कि W3 Total cache, जो कि जिस plugin को अगर आप यूज़ करोगे ना तो आपकी जो मतलब साइट की जो चीज़ें होती है ना, मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है जो कि आपकी साइट की लोडिंग स्पीड को मतलब बहुत ज़्यादा ख़राब करती है। बट अगर ये जो W3 Total cache को अगर आप यूज़ करते हो ना तो आपकी जो साइट स्पीड इंक्रीज भी होगी और आपकी जो साइट की जो मतलब वायरस प्रोटेक्शन में भी ये हेल्पफुल होगा। ओके, जैसे कि अगर आपकी साइट में कुछ अनवांटेड चीज़ें होती है जो कि आपकी मतलब ये साफ़ करने में ये मदद करता है। Okay, W3 Total cache plugin. Okay, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट plugin है। और हम लोग चौथे plugin के बारे में बात करें तो ये एक plugin है जो कि Broken link checker. देखो ये जो plugin है ना Broken link checker, ये आपकी मतलब साइट के अंदर भी ये इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर आप आपकी साइट अगर मतलब कोई भी पेज को आपने डिलीट कर दी है, उसकी उस ऑलरेडी वो हाँ, मतलब गूगल सर्च कंसोल में वो एक्टिवेट था, मतलब आपने उसे सबमिट करा था, बट कुछ दिन के बाद आप अगर उसे डिलीट करते हो या कुछ तरह की 404 एरर आती है ना, तो अगर आप ये plugin को यूज़ यूज़ करोगे ना तो आपकी जो 404 एरर की जो प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। तो बेसिकली Broken link checker को अगर आप यूज़ करते हो ना तो ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देने वाला है। ओके, बेसिकली यहाँ पे आप उसकी जो सारी की सारी चीज़ें अगर आपको मतलब और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो यहाँ से आप ले सकते हो। तो बेसिकली हम लोग उसे यूज़ करते हैं अगर आप 404 एरर अगर आपकी साइट में आती है तो इससे ये रिड्यूस कर देती है। ओके, जो भी मतलब फोर फोर ज़ीरो फोर पेज होगी ये रिडायरेक्ट कर देती है आपकी होम पेज के ऊपर। ओके, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा मतलब इम्पोर्टेंट है। और हम लोग और एक plugin के बारे में बात करें तो ये रिडायरेक्शन। ओके, अगर कुछ आप रीडायरेक्शन करना चाहते हो आपकी साइट से दूसरी साइट रिडायरेक्शन करना चाहते हो, या 404 एरर को रिडायरेक्शन करना चाहते हो, या 301 रिडायरेक्शन करना चाहते हो, ओके, ये plugin आपके लिए बेस्ट है। ओके, ये एकदम फ्री है। जो भी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ वो वो plugin अगर आप फ्री में भी यूज़ करते हो ना तो आपको भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल जाएगी। ओके, तो ये रिडायरेक्शन plugin आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट भी देने वाला है। ओके, आपकी जो भी काम हो गया आपकी मतलब आपकी नीड के मुताबिक ये plugin को आप यूज़ कर सकते हो। ओके, उसके बाद आ जाती है यहाँ पे एडवांस एडिटर टूल। मतलब ये जो plugin है ना आपको एक एडवांस टूल दे देती है। अगर आप आपकी जो मतलब पोस्ट जहाँ पे आप पोस्ट करते हो ना, पोस्ट राइट करते हो ना, तो उसके अंदर यहाँ पे आपको देखो कुछ चीज़ें ऐसी देगी तो आपको बहुत मतलब अट्रैक्टिव कर देगी आपकी जो पोस्ट की लुक को। ओके, यहाँ पे देखो कुछ फॉर्मेटिंग यहाँ पे ये दे देगी और उसके साथ ही यहाँ पे एडवांस फीचर्स वगैरह एडिटिंग जो भी आप चीज़ें करते हो तो एडवांस फीचर्स वगैरह ये देगी, जो कि आपकी साइट की जो लुकिंग है ना बहुत ज़्यादा इंक्रीज होने वाला है। ओके, तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट plugin के ऊपर, जो plugin ये UpDraft Plus plugin है। आप उसे चाहो तो पेड ले सकते हो और फ्री में भी इसे यूज़ कर सकते हो। इसके, इसको बेसिकली हम लोग यूज़ करते हैं हमारी साइट की जो बैकअप लेने के लिए। अगर मान लो अगर किसी भी वजह से अगर हमारी सर्वर क्रैश होती है, कुछ भी अगर हमारी वेबसाइट की होती है ना, तो ये मतलब अपडेट ले, मतलब ये क्या करता है ना, बैकअप ले लेता है हमारी साइट को, जो कि हमारी साइट को कुछ भी नुकसान नहीं होती है। ओके, ये सेफ और सिक्योर रखेगी हमारी साइट को basically. Okay, UpDraft plus plugin. Okay, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये जो चीज़ जितनी भी plugin मैं आपको बता रहा हूँ ना, जो कि बहुत ज़्यादा आपकी मतलब मदद करने वाला है, ये सारी की सारी plugin अगर आप इसे यूज करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं तो आप एक ये वीडियो को बुक मार्क कर दो, नहीं तो आप नोट कर सकते हो सारी की सारी plugin जो कि आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत होने वाला है। और हम नेक्स्ट plugin के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर आपकी साइट के अंदर आप कोडिंग वगैरह ऐड करना चाहो, मतलब एडवर्टाइजिंग कोडिंग वगैरह ऐड करना चाहो, तो आपको ये Ad Inserter की जो plugin होती है ना, एड मैनेजर और एडसेंस मैनेजर जो भी आप, आप कह सकते हो ना, ये plugin आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेगी। आपको ये बेटर मतलब लुक देगी आपकी जो साइट को, और आपकी जो एडवर्टाइज अगर प्लेस करना चाहो तो ये मतलब ऑटोमेटिकली ये प्लेस करा देगा, जो कि आपको मतलब ज़्यादा रेवेन्यू अर्न करने में ये भी मदद करेगा। क्योंकि अगर आप अच्छी जगह पे, मतलब जो जगह यूजर्स को ज़्यादा दिखाई देता है, ये वही सेम जगह पे ये जाके आपकी जो है ना ऐड को यहाँ पे प्लेस करा देता है। ओके, तो इसके लिए ये आपको मतलब ये आपको एडसेंस की अर्निंग के लिए भी ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी ये Ad Inserter plugin. ओके, और एड मैनेजर plugin भी आप उसे कह सकते हो। और, और एक चीज़ मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ पे RankMath, Yoast SEO और एक SEO प्रेस करके शायद कुछ है, वो जो तीन plugin है ना, ये ये वाला plugin जो RankMath अगर आप यूज़ करते हो तो आपको ये मतलब फ्री में आपको best plugin मिल जाएगी, जिसमें बहुत सारे फीचर्स भी अभी भी आने वाला है। बट जो जितना भी फीचर्स है ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर्स है, बहुत आपकी हेल्प करेगी। अगर आप Yoast SEO या दूसरे SEO, SEO plugin को अगर आप खरीद नहीं पा रहे हो तो आपको लिए ये जो है ना बेस्ट रहेगा। अगर आप Yoast SEO भी यूज़ नहीं करते हो ना, अगर आप RankMath भी यूज़ करते हो ना, तो भी आपकी साइट के जो रैंकिंग भी ये ग्रो करा देगा। ओके, तो ये कुछ था best plugin के मतलब बारे में। यहाँ पे आप लोग Yoast SEO की बात करें तो Yoast SEO में अगर यहाँ पे देखो, Yoast SEO में बेसिकली आप लोगों को मतलब और प्रीमियम अगर लेते हो ना तो आपको Yoast SEO प्रीमियम लेना पड़ेगा। उसके बाद वीडियो SEO plugin अगर आपको चाहिए तो local SEO plugin, news SEO plugin और वो ई कॉमर्स SEO plugin, इस तरह की आपको पांच plugins यहाँ पे मिल जाती है। ओके, बट ये जो RankMath SEO है ना, आप एक ही plugins में ये सारी की सारी चीज़ें, मतलब कुछ तो चीज़ें इसमें बेटर है Yoast SEO में, बट यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आप फ्री में भी कर सकते हो वेरी इजीली। और मतलब RankMath SEO अब होने लगी है, मतलब Yoast SEO से पावरफुल भी होने लगी है। ओके, तो ये सारी था कुछ मतलब फ्री और कुछ पेड plugins जो कि आप यूज़ करोगी तो आपकी साइट की जो डेवलप होना बहुत ज़्यादा इंक्रीज होगी, आपकी साइट की रैंकिंग इंक्रीज होगी, आपकी साइट की परफॉर्मेंस भी इंक्रीज होगी। तो ये सारी plugins को आप अगर यूज़ करते हो तो आपको एक बेटर मतलब परफॉर्मेंस आपकी साइट आपको देने वाला है। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो कि हम लोग हमारी जो साइट के अंदर कुछ plugins की यूज़ करेंगे और उसे सेटअप करके हमारी साइट को कस्टमाइज़ करेंगे। तो बेसिकली हम हम लोग जो नेक्स्ट वीडियो होगी, हम लोग एक न्यूज़ वेबसाइट की जो कस्टमाइज़ वगैरह क्रिएट करेंगे। ओके, तो उसके अंदर हम लोग बहुत सारी चीज़ें ऐड करते जाएंगे जो कि आप बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। तो thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।